सबसे पहले हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना सीखेंगे, जो पेपर की टॉप एज से parallel होगी। दो सेट स्क्वायर में से कोई भी एक सेट स्क्वायर आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे हमने सेट स्क्वायर की एक एज पेपर की हॉरिजॉन्टल एज के साथ मैच की है। उसके बाद हम सेकंड सेट स्क्वायर यहाँ पे लेफ्ट साइड पे रखेंगे। अभी ये सेट स्क्वायर हमारा फिक्स रहेगा और इसको हम स्लाइड करवाएंगे। आप कहीं पे भी ऐसे लाइन ड्रॉ कर सकते हो। ऐसे ड्रॉ की हुई कोई भी लाइन पेपर की हॉरिजॉन्टल एज के parallel ही होगी। सपोज कोई इंक्लाइन लाइन है ऐसे, इसके parallel आपको बहुत सारी लाइंस ड्रॉ करनी है, तो हम सेट स्क्वायर की एक एज ये लाइन के साथ मैच करेंगे। दूसरा सेट स्क्वायर हम यहां पे रखेंगे। अभी ये सेट स्क्वायर हमारा फिक्स होगा और ये सेट स्क्वायर को हम स्लाइड करवाएंगे ऐसे। तो आप ये मेन लाइन के parallel कहीं पे भी ऐसे लाइंस ड्रॉ कर सकते हो। अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करनी है तो हम एक सेट स्क्वायर यहां पे रखेंगे और दूसरे सेट स्क्वायर से ऐसे आप perpendicular लाइन ड्रॉ कर सकते हो। ये एंगल होगा 90 डिग्री। ये हॉरिजॉन्टल लाइन से 45 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करनी है तो हम ये सेट स्क्वायर को ऐसे रखेंगे और यहां पे लाइन ड्रॉ करेंगे। ये एंगल होगा हमारा 45 डिग्री। हम ये 30 60 सेट स्क्वायर का यूज करके 30 डिग्री पे एंड 60 डिग्री पे भी लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं। पहले हम 60 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करेंगे। ये एंगल है 60 डिग्री। ये सेट स्क्वायर को ऐसे रोटेट करके हम 30 डिग्री पे भी लाइंस बना सकते हैं। ये हॉरिजॉन्टल से 15 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करने के लिए पहले हम ये 45 डिग्री सेट स्क्वायर को यहां पे सेट करेंगे।
ये एंगल है हमारे पास 45 डिग्री। 30 60 सेट स्क्वायर को हम यहाँ सेट करेंगे। ये एंगल 45 प्लस ये एंगल 30 डिग्री, तो रिमेनिंग एंगल हमें 15 डिग्री मिलेगा। इसको फिर स्लाइड करवाओ ऐसे। यहाँ पे जो लाइन मिलेगी वो होगी 15 डिग्री लाइन। अगर हॉरिजॉन्टल से 75 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करनी है तो हम एक सेट स्क्वायर यहाँ पे रखेंगे। ये एंगल होगा हमारा 45 degree plus 30 60 set square को यहाँ पे स्लाइड करवाएँगे। ये एंगल है 45 प्लस 30 इक्वल टू 75 डिग्री। ये है हमारी 75 डिग्री लाइन। तो ऐसे आप Set Squares का यूज करके 15 डिग्री के इंटरवल पे लाइंस ड्रॉ कर सकते हो। Set Squares की हेल्प से हम कोई भी सर्कल को 8 या फिर 12 Equal Parts में डिवाइड कर सकते हैं। ये सर्कल को 8 Equal Parts में डिवाइड करेंगे तो हर एक पार्ट का एंगल होगा 45 डिग्री। सबसे पहले कोई हॉरिजॉन्टल लाइन पे 45 डिग्री सेट स्क्वायर को फिक्स करो, यहाँ पे सेकंड सेट स्क्वायर रखो और फिर इसको स्लाइड करवाओ। तो ऐसे आप कोई भी सर्कल के 8 Equal Parts कर सकते हो। ये सर्कल के 12 Equal Parts करने हो तो हर एक पार्ट्स का एंगल 30 डिग्री होगा। उसके लिए हम ये 30 60 set square use करेंगे।
तो ऐसे आप कोई सर्कल को 12 Equal Parts में डिवाइड कर सकते हो। ये 130 mm की लाइन को अगर हमें 8 Equal Parts में डिवाइड करना हो तो हर एक पार्ट्स की लेंथ 130 बाई एट इक्वल टू 16.25 mm होगी। नाउ ये वैल्यू हम स्केल से नहीं ले सकते, तो ऐसे केस में हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। वो लाइन आप कोई भी एंगल पे ड्रॉ कर सकते हो। लाइन ए बी के 8 Equal Parts करने हैं तो हम ये लाइन के 8 Equal Parts करेंगे। इसके बाद हमें दोनों लाइंस के एंड पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है। फिर ये लाइन के पैरेलल यहाँ पे जो हमने पॉइंट्स मार्क किए हैं वहाँ से पैरेलल लाइंस ड्रॉ करनी है। ओरिजिनल लाइन ए बी के जितने पार्ट्स करने हैं सेम नंबर ऑफ पार्ट्स हमें ये सेकंड लाइन के करने होंगे और ये एंगल आप कोई भी रख सकते हो।